Hello guys, welcome on my YouTube channel Comp Teria. In the previous lecture of Environment, Ecology and Biodiversity, we will discuss about Mahasagar Amlikaran. Now, before our wasting time, we will start our lecture महासागरी डीऑक्सीजनेशन। ये महासागरों में ऑक्सीजन की होने वाली कमी जो सतह और सतह से गहराई पर ऑक्सीजन की कमी करता है को संदर्भित करता है। महासागरीय डीऑक्सीजनेशन के कारण जलवायु परिवर्तन, सुपोषण, जिसमें कि पहला जलवायु परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन के कारण महासागर का जल ज़्यादा गर्म होने से उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, जिससे यह ठंडे जल की तुलना में अधिक प्लवनशील होता है। इससे गर्म जल में जीवित जीवों हेतु ऑक्सीजन की उपलब्धता में कमी आ जाती है। गहन सागरी जल के गर्म होने से मीथेन गैस हाइड्रेट्स अस्थिर हो जाते हैं, जो अवसादों से मीथेन के उत्सर्जन को बढ़ा देता है, जिसके फलस्वरूप मीथेन के वायवीय श्वसन की क्रिया से कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। सुपोषण, इससे तटीय ऑक्सीजन में कमी हो जाती है। उर्वरक, वाहित मल, पशु और जलीय कृषि अपशिष्ट के परिणाम स्वरूप शैवालों की अत्यधिक वृद्धि हो जाती है और शैवालों के अपघटित होने से ऑक्सीजन का क्षय होता है। किसी भी जल स्रोत का सुपोषण तब होता है जब पौधे के पोषक तत्व जैसे नाइट्रोजन और फास्फेट वायवीय जीवाणु की कार्बनिक अपशिष्टों की क्रिया के फलस्वरूप जल में निर्मुक्त होकर जल स्रोत में प्रवेश कर जाते हैं। ये पोषक तत्व शैवालों की वृद्धि करते हैं। अत्यधिक मात्रा में पोषक तत्वों की वृद्धि होना जल स्रोतों में सुपोषण को बढ़ावा देते हैं। शैवाल वृद्धि, ये शैवाल सारी ऑक्सीजन का उपयोग कर लेते हैं और जलीय जीव ऑक्सीजन की कमी के कारण मर जाते हैं। ब्लू फ्लैग प्रमाणन, भारत के आठ समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है, जो पांच राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों में स्थित है। इनमें शामिल है शिवराजपुर द्वारका गुजरात, घोघला दीव कासरगोड और पादुबिद्री कर्नाटक, कप्पड़ केरल, रूसीकोंडा आंध्र प्रदेश, गोल्डन पुरी उड़ीसा और राधानगर अंडमान निकोबार द्वीप समूह। इसके साथ ही भारत 50 ब्लू फ्लैग देशों के समूह में शामिल है। अगले पाँच वर्षों में देश के 100 ऐसे ही समुद्र तटों के लिए ब्लू फ्लैग सम्मान प्राप्त करने की योजना बना रहा है। ब्लू फ्लैग समुद्र तट एक इको टूरिज्म मॉडल है जो पर्यटकों को नहाने के लिए स्वच्छ जल, सुरक्षित और स्वस्थ वातावरण प्रदान करने के साथ क्षेत्र के सतत विकास को बढ़ावा देने वाले समुद्र तटों को चिन्हित करता है।
ब्लू फ्लैग हेतु मानदंड क्या है? ब्लू फ्लैग प्रमाणीकरण हेतु लगभग 33 मानदंडों को पूरा करना आवश्यक होता है, जिनमें जल की गुणवत्ता के कुछ मानकों को पूरा करना, अपशिष्ट निपटान की सुविधा होना, विकलांग अनुकूलित होना, प्राथमिक चिकित्सा उपकरण और सोलर पावर प्लांट, बैठने की सुविधा, सीसीटीवी सर्विलांस इत्यादि। ब्लू फ्लैग प्रमाणीकरण ये एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी गैर लाभकारी संगठन फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन द्वारा चलाया जाता है, जो एक इको टूरिज्म मॉडल है। ये समुद्र तटों पर घूमने वालों और पर्यटकों को स्वच्छ और साफ जल, सुरक्षित और स्वस्थ वातावरण तथा क्षेत्र के सतत विकास को चिन्हित करता है। सर्टिफिकेशन को डेनमार्क स्थित फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन द्वारा मान्यता प्राप्त है, जिसमें समुद्र तटों के लिए निम्नलिखित चार प्रमुख क्षेत्रों के तहत 33 कठोर मापदंड हैं। पर्यावरण शिक्षा और सूचना, स्नान जल की गुणवत्ता, पर्यावरण प्रबंधन और संरक्षण और सुरक्षा और सेवाएँ। एकीकृत तटीय क्षेत्र प्रबंधन आईसीजेडएम परियोजना पर्यावरण और वन मंत्रालय के society of integrated coastal management के माध्यम से तटीय क्षेत्रों के सतत विकास और प्रबंधन को बढ़ावा देने के लिए आईसीजेडएमपी का शुभारंभ किया गया। एसआईसीओएम भारत की राष्ट्रीय परियोजना प्रबंधन इकाई है जो रणनीतिक योजना प्रबंधन, निष्पादन निगरानी और आईसीजेडएमपी फेज वन के सफल कार्यान्वयन हेतु कार्य करती है। आईसीजेडएम की अवधारणा उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान पेश की गई थी और दुनिया के अधिकांश तटीय देशों ने अपने तटीय क्षेत्रों के प्रबंधन के लिए आईसीजेडएम सिद्धांतों को अपनाया है। तटीय विनियमन क्षेत्र। पर्यावरण मंत्रालय ने वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा तीन के तहत इसे अधिसूचित किया गया था, जिसे वर्ष 2011 में संशोधित किया गया था। 28 दिसंबर 2018 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तटीय नियमन क्षेत्र अधिसूचना 2018 को मंजूरी दे दी है। नई अधिसूचना के अनुसार केवल ऐसी परियोजनाएँ जो सी आर जेड वन और सी आर जेड फोर और 12 समुद्री मील के बीच के क्षेत्र को कवर करती है, इसमें स्थित है। इसको पर्यावरण मंत्रालय से आवश्यक मंजूरी की आवश्यकता होगी। सी आर जेड सेकेंड, इसका मतलब वे क्षेत्र जो तट रेखा तक या उसके नज़दीक विकसित किए गए हैं, और सी आर जेड थर्ड, वे क्षेत्र दो अपेक्षाकृत बाधा रहित हैं। इसके संबंध में मंजूरी के लिए शक्तियां राज्य स्तर पर प्रदान की गई हैं। नए नियम के अनुसार मुख्य भूमि के तट के निकटवर्ती सभी द्वीपों में और मुख्य भूमि के सभी अप्रभावी जल वाले द्वीपों के लिए बीस मीटर की सीमा तक नो डेवलपमेंट जोन घोषित किया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य सागर तट से एक निश्चित दूरी के अंदर कुछ विशेष गतिविधियों जैसे निर्माण, नए उद्योगों की स्थापना, खतरनाक सामग्री का भंडारण या निपटान, खनन, भूमि उपयोग परिवर्तन, बांध निर्माण पर रोक लगाना है। समुद्री उत्प्रवाह, यह समुद्री ठंडे और गर्म जल के मध्य होने वाली अंतःक्रिया है, जिसे समुद्र का सघन ठंडा और पोषक तत्वों से पूर्ण जल समुद्र के गर्म और पोषक रहित जल को हवा के प्रवाह द्वारा स्थानांतरित कर देता है और इस प्रक्रिया में पोषक तत्व सतह पर आ जाते हैं। आर्द्र भूमि, भारत में तसो आर्द्र भूमि परिसर को अंतर्राष्ट्रीय महत्व के रामसर स्थल की सूची में शामिल किया गया है, जो लद्दाख संघ राज्य क्षेत्र में स्थित दूसरा ऐसा स्थल है। इससे पहले महाराष्ट्र में लोनार झील और आगरा में सुर सरोवर, जिसे कोथम झील भी कहा जाता है, को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया था। महाराष्ट्र का पहला रामसर स्थल नंदूर मधमेश्वर, पंजाब में केशोपुर मियानी, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व और नांगल जलाशय, उत्तर प्रदेश के छह जल क्षेत्रों नवाबगंज, आगरा स्थित पार्वती, समन, समसपुर, संधि और सरसी नावर को यह दर्जा दिया गया है। अब भारत में अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त आर्द्र भूमियों की संख्या बयालीस हो गई है, जो दक्षिण एशिया में सर्वाधिक है। भारत में लगभग चार दशमलव छः प्रतिशत जमीन आर्द्र भूमि है, जिनका क्षेत्रफल 1.526 करोड़ हेक्टेयर है और बयालीस स्थान अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों यानी कि रामसर साइट्स के रूप में नामित हैं, जिनका क्षेत्रफल 10.8 लाख हेक्टेयर है और वर्ष 2021 को 2 फरवरी 1971 को रामसर में रामसर समझौते पर हस्ताक्षर की पचासवीं वर्षगांठ के रूप में मनाया जा रहा है। इसी दिन विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। बासठ हजार चार सौ छाछठ आर्द्र भूमियाँ हैं जो देश के रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया या ग्रीन वाश के दायरे में तिरासी परसेंट है। R F A G W के भीतर स्थित आर्द्र भूमि की कुल संख्या तेरह परसेंट है। राज्यों में गुजरात का सर्वाधिक और दूसरे स्थान पर पश्चिम बंगाल का आर्द्र भूमि क्षेत्र आर एफ ए के अंतर्गत आता है। आर्द्र भूमि क्षेत्र भोजन, पानी, फाइबर, भूजल पुनर्भरण, जल शोधन, बाढ़ नियंत्रण, कटाव नियंत्रण और जलवायु विनियमन जैसे महत्वपूर्ण संसाधन और पारिस्थितिकी सेवाएं प्रदान करता है। वास्तव में वह पानी का एक बड़ा स्रोत है और मीठे पानी की हमारी मुख्य आपूर्ति आर्द्र भूमि के एक समूह से होकर गुजरती है, जो वर्षा जल को सोखने और पानी को रिचार्ज करने में मदद करती है। आर्द्र भूमि संरक्षण।
मोन्ट्रेक्स रिकॉर्ड यह उन आर्द्र भूमि स्थलों की एक सूची है जो अंतर्राष्ट्रीय महत्व के हैं, जहां के पारिस्थितिकी में चरित्र में परिवर्तन हुए हैं या हो रहे हैं, या तकनीकी विकास, प्रदूषण या अन्य मानव हस्तक्षेप के परिणाम स्वरूप परिवर्तन होने की संभावना है। यह रामसर सूची के भाग के रूप में शामिल है। वर्तमान में भारत के दो आर्द्र भूमियों को मोन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल किया गया है। इसमें पहला है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान और लोकटक झील मणिपुर। चिल्का झील उड़ीसा को इस रिकॉर्ड में शामिल किया गया था, लेकिन बाद में हटा लिया गया। रामसर कन्वेंशन आर्द्र भूमियों पर रामसर कन्वेंशन को वर्ष 1971 में ईरानी शहर जो कि रामसर में कैस्पियन सागर के दक्षिणी किनारे पर स्थित है, इसमें अपनाया गया। ये एक अंतर सरकारी संधि है। भारत द्वारा इसे 1 फरवरी उन्नीस सौ बयासी में लागू किया गया। वे आर्द्र भूमि क्षेत्र जो अंतर्राष्ट्रीय महत्व के हैं, रामसर स्थल के रूप में घोषित किए गए हैं। इस कन्वेंशन का उद्देश्य विश्व में सतत विकास की दिशा में योगदान देते हुए स्थानीय और राष्ट्रीय कार्यों और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से सभी आर्द्र भूमियों का संरक्षण और उपयोग करना है। भारत का पहला आर्द्र भूमि संरक्षण और प्रबंधन केंद्र पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत आर्द्र भूमि संरक्षण एवं प्रबंधन केंद्र की स्थापना भारत की आर्द्र भूमियों के संरक्षण, बहाली और प्रबंधन के लिए चेन्नई स्थित National Centre for Sustainable Coastal Management में की गई है। आर्द्र भूमि संरक्षण और प्रबंधन केंद्र के माध्यम से विशेष शोध आवश्यकताओं और सूचनाओं की कमी का समाधान निकाला जाएगा। साथ ही आर्द्र भूमियों के संरक्षण, प्रबंधन और उचित उपयोग हेतु एकीकृत रणनीतिक दृष्टिकोण को अपनाया जाएगा। केंद्र उपायुक्त केंद्र उपयुक्त राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों के साथ भागीदारी और नेटवर्क विकसित करने में मदद करेगा। डब्ल्यू सी एम एक ज्ञान केंद्र के रूप में काम करेगा और राज्य संघ शासित प्रदेशों के आर्द्र भूमि प्राधिकरणों, आर्द्र भूमि के उपयोगकर्ताओं, प्रबंधकों, शोधकर्ताओं, नीति निर्माताओं और प्रैक्टिशनर्स के बीच विचारों के आदान प्रदान को सक्षम बनाएगा। केंद्र उनके संरक्षण के लिए नीति और नियम की रूपरेखाओं के निर्माण और उनके कार्यान्वयन, प्रबंधन, योजना, निगरानी और लक्षित अध्ययन में भी सहयोग करेगा। राष्ट्रीय वेटलैंड संरक्षण कार्यक्रम इस कार्यक्रम को संबंधित राज्य सरकारों के सहयोग से 1986 में आरंभ किया गया था, जिसके तहत पर्यावरण और वन मंत्रालय द्वारा 115 वेटलैंड्स की पहचान की गई है। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य देश में वेटलैंड्स के संरक्षण और उनका बुद्धिमत्तापूर्ण उपयोग करना है, ताकि उनके विनाश को रोका जा सके। Kidneys of the landscape wetlands को किडनीज ऑफ द लैंडस्केप यानी भूदृश्य के गुर्दे भी कहा जाता है, क्योंकि यह जल चक्र द्वारा जल को शुद्ध करता है और प्रदूषणकारी अवयवों को निकाल देता है। आर्द्र भूमि संरक्षण एवं प्रबंधन नियमावली 2017। वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा वर्ष 2017 में वेटलैंड्स के संरक्षण से संबंधित अधिनियम को अधिसूचित किया गया है। ये 2010 आर्द्र भूमि संरक्षण और प्रबंधन नियमावली का स्थान लिया है। केंद्रीय आर्द्र भूमि नियामक प्राधिकरण को समाप्त कर दिया जाएगा। अधिसूचना जारी करने की शक्ति संबंधित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के अधीन रहेगी। पहले प्राधिकरण द्वारा लिए गए निर्णय को एक नागरिक द्वारा एनजीटी में चुनौती दी जा सकती थी। नए नियमों के तहत नागरिक जांच का कोई प्रावधान मौजूद नहीं है। नए नियमों में वेटलैंड्स प्रबंधन के प्रति विकेंद्रीकृत दृष्टिकोण अपनाया गया है ताकि क्षेत्रीय विशिष्ट आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके और राज्य अपनी प्राथमिकताओं को निर्धारित कर सके। ज़्यादातर निर्णय राज्य के आर्द्र भूमि प्राधिकरण द्वारा लिए जाएंगे, जिसकी निगरानी राष्ट्रीय वेटलैंड समिति द्वारा की जाएगी। आज का लेक्चर यहीं तक। अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे जलीय परितंत्र के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय कार्य योजना और उसके साथ मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र, वायु प्रदूषण और घरेलू वायु प्रदूषण के स्रोत। कॉम ब्लॉक पे बराबर, comp teria पे बराबर बने रहें, comp teria लेक्चर्स को बराबर देखते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Environment, Ecology & Biodiversity के और भी रोचक लेक्चर्स आते रहेंगे। comp teria यूट्यूब पर बिल्कुल निःशुल्क है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। comp teria लेक्चर्स देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव।